हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel M S I T I job पर। तो दोस्तों, आपके साथ हम जुड़ चुके हैं एक और रोज़गार मेला के साथ और इस रोज़गार मेला का आयोजन 12 मई को किया जा रहा है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें ITI और deploma pass out candidate जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जिनका एज अट्ठाईस से पच्चीस साल रखा गया है। और इसमें बारह से पंद्रह हज़ार आपको सैलरी भी प्रोवाइड की जाएगी। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इस कैंपस रिक्वायरमेंट का आयोजन गवर्नमेंट ITI कॉलेज मैनपुरी उत्तर प्रदेश में इस कैंपस रिक्वायरमेंट का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें तीन कंपनियां पार्टिसिपेट कर रही हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आप लोगों को बताते हैं कि इसमें क्या क्राइटेरिया, क्या एज लिमिट और क्या क्वालिफिकेशंस रखे गए हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं कि अभी जिन साथियों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को ऑल पर रखें ताकि मैं कोई भी कैंपस से रिलेटेड वीडियो अपलोड करूँ तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं और बताते हैं इस कैंपस रिक्वायरमेंट से रिलेटेड क्राइटेरिया के बारे में। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान मैनपुरी उत्तर प्रदेश में इस कैंपस रिक्वायरमेंट का आयोजन किया जा रहा है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें जो पहली कंपनी है Indo Autotech limited Thapukheda Honda Chowk Alwar Rajasthan की कंपनी है। और दूसरी कंपनी जो रहने वाले Hitachi gears limited Thapukheda Neelam Chowk Alwar Rajasthan की कंपनी है। और तीसरी कंपनी जो रहने वाली है वो पीप दास ऑटो लिमिटेड रोहतक हरियाणा की कंपनी है, जिसके द्वारा इस कैंपस रिक्वायरमेंट का आयोजन किया जा रहा है। तो मैं आप लोगों को फिर से एक बार बता दूं कि राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान मैनपुरी में दिनांक 12 मई 2022 सुबह 9 बजे से इस कैंपस रिक्वायरमेंट का आयोजन किया जा रहा है। तो आप सुबह 9 बजे से और 5 बजे तक इस कैंपस रिक्वायरमेंट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, भाग ले सकते हैं। और इसमें आयु सीमा की अगर बात कर लें तो 18 से 25 साल रखा गया है इसमें आयु सीमा। तो जो भी अभ्यर्थी हैं उत्तर प्रदेश के एवं अन्य प्रदेश के किसी भी राजकीय एवं एवं निजी ITI से ITI पास आउट हैं, चाहे आप एनसीबीटी से या सीबीटी से, तो आप लोग दोनों लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इसमें आपको मेंशन कर रखा है कि यदि आप उत्तर प्रदेश के हैं तो भी आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अन्य प्रदेश के भी कैंडिडेट जो है इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और पासिंग ईयर्स की बात कर ले तो 2019 से 21 के पास आउट कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि इसमें ITI परीक्षा उत्तीर्ण ITI कैंडिडेट और डिप्लोमा धारक भी इस कैंपस रिक्वायरमेंट में भाग ले सकते हैं, इस रोजगार मेला में भाग ले सकते हैं। तो ऐसे इच्छुक एवं पात्र अभ्यर्थी अपने बायोडाटा सहित समस्त शैक्षणिक योग्यता, अंकपत्र अंकपत्र और प्रमाण पत्रों की मूल कापी एवं छाया प्रति कापी लेके आप लोग इस कैंपस रिक्वायरमेंट में भाग ले सकते हैं। तो मैं आप लोगों को डॉक्यूमेंट में बता दूं तो PAN card, Aadhaar card, voter ID, निवास प्रमाण पत्र एवं चार पासपोर्ट साइज फ़ोटो और ITI और डिप्लोमा के संपूर्ण फोटोकॉपी एवं आईडी प्रूफ के साथ जो है आप इस कैंपस रिक्वायरमेंट में भाग ले सकते हैं। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि ये जानकारी जो है आपको फेसबुक ITI ओनली ITI न्यूज़ पे भी आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। वहाँ पे आपको ट्रू जो है इस कैंपस रिक्वायरमेंट की जानकारी दे दिया जाता है। तो उपरोक्त मानक में पुरुष अभ्यर्थी एवं साक्षर के समय आपको अपने समक्ष शैक्षणिक योग्यता के जो है अंक पत्र प्रमाण पत्रों की मूल कापी आपके पास होना आपके पास अनिवार्य है। इसमें वैक्सीनेशन की दोनों डोजें आपको लगी होनी चाहिए। तो इसमें आप लोगों को मैं बता दूँ कि ITI के इसमें ऑल ट्रेड के कैंडिडेट जो हैं इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों, जिनका एज आपको 18 से 25 साल रखा गया है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इस कैंपस रिक्वायरमेंट का आयोजन 12 मई को सुबह नौ बजे से और पाँच बजे तक किया जाएगा। और इसमें पोस्ट की अगर बात करें तो ऑपरेटर क्वालिटी इंस्पेक्शन के लिए जो है आपको इस कैंपस रिक्वायरमेंट में सिलेक्शन किया जाएगा, जिसके लिए आपको मंथली सैलरी जो है तेरह हज़ार से पंद्रह हज़ार समथिंग आपको जो है सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। ये अलग अलग कंपनियों का अलग अलग है, लेकिन आपका तेरह हज़ार से कम सैलरी नहीं लगेगी। और फैसिलिटीज़ की अगर बात कर, कर लें तो कैंटीन, पीएफ, ईएसआई और ईयरली जो है इंक्रीमेंट की व्यवस्था जो है कंपनी की तरफ से आपकी दी जाएगी, मतलब सैलरी आपकी बढ़ाई जाएगी। और ये सूचना जो है राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान मैनपुरी उत्तर प्रदेश के माध्यम से जारी किया है। तो आप लोग जो भी कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, भाग लेना चाहते हैं, तो आप लोग बारह मई को इस कैंपस रिक्वायरमेंट में जाकर भाग ले सकते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट्स मन में रह गया है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। तो दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट कैंपस और रिक्वायरमेंट की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को ऑल पर रखें। तो चलिए दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक नए कैंपस रिक्वायरमेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद साथियों।